Hello student, welcome to Deepam education hub. और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे class tenth math important question, जो कि आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपके दो मार्क्स में ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में देखे गए हैं और पूछे गए हैं, और अच्छे से आपको देख लेना चाहिए कि किस तरीके से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं, ताकि अगर आप एग्जाम देने जाए तो आपको इस तरह के क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, यहाँ पर हमारा जो क्वेश्चन दिया है ये दिया है sin45 degree गुने cos45 degree और माइनस sin30 degree और गुने cos 30 degree. ठीक है, तो इसके लिए इस क्वेश्चन के लिए आपको ना फॉर्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आपको फॉर्मूला याद रहे। वैसे तो देखिए त्रिकोणमिति के जितने भी क्वेश्चन हैं बिना फॉर्मूला के आप एक भी क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकते, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आपको त्रिकोणमिति के जितने भी क्वेश्चन के फॉर्मूला है, जितने भी फॉर्मूला है त्रिकोणमिति को आपको याद कर लेना चाहिए, ताकि आपको क्वेश्चन बनाते समय कोई भी दिक्कत नहीं हो। ठीक है, तो अगर आपने याद नहीं किया है तो आपको याद कर लेना चाहिए। ठीक है, तो अगर आप जानना चाहते हैं कि हम किस तरीके से फॉर्मूला को याद करें ट्रिक के माध्यम से, तो आपको इस डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया होगा उस वीडियो का, आप जाके देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं किस तरीके से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। यहाँ पर देखिए sin45 degree है, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, sin45 degree का आपको मान निकालना है। ठीक है, आपको याद रहना चाहिए। यहाँ पर हम लिख दिए हैं sin 45 degree equal to हमारा होता है वन बाई रूट टू। ठीक है, इसका भी याद करने का बहुत अच्छा ट्रिक है जो कि मैंने बताया है, तो आप देख सकते हैं कि आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, आप वहां से जाके देख सकते हैं किस तरीके से हमें याद करना है। ठीक है, तो यहाँ पे sin45 degree है, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, यहाँ पे सॉल्यूशन लिखेंगे वन बाय रूट टू गुने, और हमारा cos45 degree जो होता है वो भी हमारा वन बाई रूट टू होता है। ठीक है, यहाँ पर हम लिख लेंगे वन बाय रूट टू, और यहाँ पे माइनस है तो माइनस देंगे, और देखिए यहाँ पे साइन तीस डिग्री हमारा होता है वन बटा टू, यहाँ पर लिखेंगे वन बटा टू गुने कॉस तीस डिग्री हमारा होता है रूट थ्री बाय टू। ठीक है, अब हमें क्या करना है, इन दोनों को गुना करना है, तो वन को वन से गुना करेंगे तो वन, और रूट टू को रूट टू से गुना करेंगे, देखिए तो रूट टू को रूट से टू से गुना करेंगे तो क्या होगा फोर, और क्या होता है हमारा जो यहाँ पे यहाँ पे टू का स्क्वायर हो गया फोर, और स्क्वायर से हमारा रूट कट जाता है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा टू, रूट टू को रूट टू से गुना करेंगे तो टू हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे वन और रूट थ्री को गुना करने पर हमें हो जाएगा रूट थ्री, और यहाँ पे टू टू को गुना करने पर क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए इसके आगे हम सॉल्व करते हैं। तो अब हमें क्या करना होगा, यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो टू और फोर का एलसीएम हमारा हो जाएगा फोर। ठीक है, टू और फोर का एलसीएम लेने पर हमारा हो गया फोर, और टू को हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे कितना होगा टू बार में, यहाँ पे टू को वन से गुना करने पर टू हो जाएगा। ठीक है, फोर से फोर को मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करेंगे या फोर से फोर से तो वन हो गया, फोर को फोर से डिवाइड करेंगे और वन को थ्री से गुना करेंगे रूट थ्री से, तो यहाँ पर हो जाएगा रूट थ्री। ठीक है, तो ये हमारा क्या हो गया आंसर। ठीक है, ये आपके टू मार्क्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको ज़रूर अच्छे तरीके से देख लेना है कि किस तरीके से हमें याद करना है। इस तरीके के फॉर्मू इस तरीके के क्वेश्चन को बनाने के लिए आपके फार्मूला मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है। वैसे तो त्रिकोणमिति का कोई भी क्वेश्चन आप ले लीजिए, अगर आपको फार्मूला नहीं याद रहे तो आप नहीं बना सकते, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आप फार्मूला आप जरूर याद कर ले। ठीक है, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल था, तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching this video.